तो दोस्तो ये काणी है रामपुर्ग गाउं की माना जाता है कि इस गाउं में एक डरावनी चुड़ैल रहती है अरे बाई स्यामू ये क्या हो रहा है दिन पे दिन हमारे गाउं के आदमी उस चुड़ैल के हाथों मारे जा रहे हैं मुझे तो ये डल लग रहा है कहीं एक दिन हम लोग भी ना मारे जाएं अरे हां रामू भाई या बात तो तुम सही कह रहे हो क्योंकि वह चुड़ाल रात के 10 बजे के बाद सब के गर पे आती है और जिसका भी गर का दरवाजा खुला देखती है तो वह इस्तरी का रूप दड़ाल करके उसके गर में चली जाती है और फिर उसे मार देती है हमें जलदी कुछ करना होगा इतना कहने के बाद दोनों वहाँ से चले जाते है कुछी दिर बाद गाओं में अन्देरा हो जाता है और चुड़ेल के आने का टाइम हो जाता है अरे चलो रात के दस तो बच चुके हैं चलो अब मैं उस गाउ में चलती हूँ अरे लगता है कि मेरी डर की बैसे आज गाउ वाले फिर से जल्दी सो गये है लेकिन चलो कोई बाउट नहीं कोई मुर्गा तो जरूर मिलेगा अरे ये देखो मैंने कहा था ना कोई न कोई मुर्गा जरूर मिल जाएगा और आज एक मुर्गा और मिल गया अब मैं जल्दी से ये चुड़ेल वाला बेस अटा के सुन्दर इस्त्री वाला बेस धारण कर लेती हूँ तो देखते ही देखते ये चुडएल सुन्दर इस्तरी का बेस धारण कर लेती है अरे चलो मैंने औरत का रूप तो धारण कर लिया है अब मैं अंदर चल के देखती हूँ तो उसके बाद चुडैल अंदर चली जाती है और वह देखती है कि रामो अराम से खराटे लेकर सो रहा होता है अरे नास मीटे तु यहां पर खराटे लेकर सो रहा है आज तेरा आखरी दिन है उससे पहले मैं अपना असली रूप चुडैल वाला धारण कर लेती हूँ और फिर मैं तुझे मार देती हूँ तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगला पार जल्दी है